नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में आज हम जा रहे हैं डूंगरगड माता बमलेश्री जी की मंदिर जो की 36 गड़ के इस्टेट के राज राजनन्द गाउं के डिस्टिक में पड़ता है यह मंदिर पहाड़ों में लगबग 1600 फिट के उचाई पर बना है माता जी जो की यह इतनी 1600 फिट के उचाई पर बिराजित है यहाँ पर जाने आने के लिए दो रास्ते हैं जो कि दोस्तों देखो मैं आप में गेट पर पहुच चुका हुं यहां आटो के द्वारा ये पार्किंग दिख रहे हैं और इधर पार्किंग होती है जो की कार और जो भी आप टो वीलर साइड में लगा सकते पार्किंग में में गेट है जिसके द्वारा मंदिर पे चड़ाई करते हैं और यह में गेट के द्वारा होते हुए आप अंदर इंट्री करेंगे और मंदिर पे जाने के लिए दो रास्ते है एक तो सीडी की द्वारा एक जीवो Him बोलते हैं उडन खटोला ठीक है उसको बाहिए उसके द्वारा आप जांच सकते हैं ठीक है तो ये है जहां पे हम उडन कर्टोला का टिकेट कट आते हैं इसको बोलते है जी से रूप básbon लिखा ये जो भी यहां पर लिखा भी गया है इश पे टिकट चार्ज 30 रुपय मात्र और एक 50 रुपय टिकट यह पी ती कर द जा रहा है तो यह यहां पर पritis थे मिनट वेड़ करना पड़ता है और फिर उस बैटते हैं बैटाते हैं अच्छे से दो लोग इधर दो लोग शाइड में उसके बाद वो मात्रे तीन या चार मिनिट में आसानी के साथ पहुंचा देता है यह सीड़ी सीड़ी के द्वारा जैसे आपे 700-800 सीड़िया हैं जो की लगबग तो इसके द्वारा लोग चड़ते हैं परिश्रम करते हैं जिनकी मननत होती है वो सीड़ीयों के द्वारा आते हैं और माताजी के दर्बार में अपना दर्शन करते हैं परशाद चड़ाते हैं और पूरा ए वीडियो भी बना रहा हूं साथ में अभी मैं लगबक तीन सो शाड़ी तीन सो शीड़ी चड़ सुखा हूं माता जी की दर्बार में दर्शन करने के लिए ठीके यह शाड़ में देखने कितना अच्छा व्यू दिख रहा है और काफी उचाई पे भी माता जी लगबक सोला सो फीट की उचाई पे विराजित है जो कि बहुत ही अच्छा और आनद लगता है और यहां पर हमेशा बहुत ही वीड रहता है ठीक बहुत ही भीड़ रहता है यहां पर यह मंदिर में यह बहुत ही परस्षिद मंदिर है जो कि माता जी का मंदिर है यहां पर हर महने लगभग लाखोर से धालू आ जाते हैं माता जी का दर्शन करने जो कि यह सीडियों के द्वारा देखिए कितने अशानी के शाहत है हम मेन गेट पे पहुँच चुके है जो कि माता जी का यहां से जो एक दो मंदिर एक सिव जी का है और एक माता जी का मंदिर है जो कि यहां पे देखिए छोटे सिव मंदिर और इधर देखिए माता जी का मंदिर है अधिक यहां सोते हुत है हम मंदिर पहुछट हैं जो कि यहां से मंदिर पहुचने लिए बहुत ही आसान हो गया, आप समय लो, पूरे सीडियम चड़ चुके है, आप मंदिर पहुच चुके है, जो कि यहां पर पूरी लाइन लगी हुई है, बहुत भीड है, जो कि मंदिर बंद है, यहां पर मंदिर दो बच के तीस मिनट पर ओपन होता है हमने पहुच गया है यहां पर एक बज़ी सम्तिंग पहुच चुका था इसलिए बहुत ही वेट करना पड़ा हमें माता जी के दरबार में तो यह देखिए शायड व्यू कैसा दिख रहा है मंदिर के जो कि ऊपर मैं चड़ चुका हूँ अभी दम पूरे पुचाई पे जो कि मैं बताया ना आपको और यह मंदिर है जो कि माता जी जहां बिराजित हैं यह भक्त लोक सारे जो भी अपने शद्दानुसार जो भी परशाद या फोल देते हैं यह पुजारी लोग उनको चड़ाते हैं और फिर उनको वापस कर देते हैं ठीक है तो देखिए माता जी है और इधर एक है पुजारे जी पाड कर रहे हैं और प्रसाद भी लेने के बाद आप वहाँ से खात्व बहुत ही अच्छा जगा है यहां पर जो कि यहां देख भी रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है आपर मैं आपको सीधे दिखाता हूं कैसे किस रास्ते के द्वारा नीचे जाते हैं तो यह बनाया गया है यहां पर सब चीज लिखा भी गया है कि इधर से जाना चाहिए कि जो हमारा उलन कटूला है इस ठीक तलाब के ऊपर से होते वे जाता है जो की बोहुत ही अच्छा लगता है और हैं आप गाता हूं वोटिंग हमने वोटिंग भी किया है जो कि वोटिंग चार्ज है मातर बारा रूपए और आप पंदूरा वोटिंग कर सकते हैं ठीक है तो बहुत ही अच्छा वोटिंग करने बहुत अच्छा लगता है इसका कुछ नियम और नियम होता है जो कि बारा मिनट के लिए होता है वोटिंग और इसमें एक जॉकिट देता है जो कि सेफटी के लिए जॉकिट पहना निवार है और करके बताएगा कैसा लगा और मोमेंट लिखिएगा जैम आता दी अब दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएगा तब तक के लिए धन्यवाद